हलो हाई नमस्ते वेलकम टू थर्ड एपिसोड अफ अवर सीरीज जिस सीरीज में हम लोग डिफरेंट मैज सॉल्विंग एप्लिकेशन को टेस्ट करेंगे और चुनेंगे बेस्ट मैज सॉल्विंग एप तो आज का हमार एप है Mathway तो आपने इसका नाम जरूर कहीं ना कहीं तो सुना ही होगा आपके किसी फ्रेंट ने आपको बाता है होगा कि ये एप बेस्ट है और आपने यूट्यूब पे किसी वीडियो के थमनेल पे देखा होगा कि ये एप है बाप अफ मैज और पता नहीं क क्या क्या सुना होगा तो आज की ये वीडियो देखो और देन डिसाइड करो कि Mathway आपके लिए है या नहीं तो हमारी सीरीज की प्रथा के अनुसार फर्स्ट क्वेशन हम अल्जेब्रा का लेंगे तो सबसे पहले हम स्कैन करेंगे ये फर्स्ट वाला क्वेशन देन इसने डिटेक्ट कर लिया है प्रप्लम को देन इस एरो को हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आता है इस आपका एक अजीब सा फीचर एक्स्प्रेशन टाइप करने के बाद आपको क्वेशन इस लिस्ट में से एक चुनना पड़ेगा तो अगर आपका क्वेशन इस लिस्ट में है तभी आपको एंसर मिलेगा वरना टाटा बाई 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 तो इस problem का सही answer तो इसने दे दिया है तो अब हम steps देख लेंगे तो यहाँ पे आता है सबसे बड़ा climax इस app में आपको सिर्फ answer मिलेगा अगर आपको जनना है कि यह answer केसे आया in short इसका explanation और steps चाहिए तो आपको opt करना पड़ेगा इसका premium version इसका premium version कोई बहुत बड़ा issue नहीं है लेकिन अगर यही features मुझे free में किसी दूसरे apps मतलब photomath और microsoft math solver में मिल जाते है तो मैं math way क्यों download करूँ तो पिछले photomath और microsoft math solver के वीडियो में आपने देखा होगा कि वहाँ पे हमें answer with explanation मिल जाता है और math सक ऐसा subject जिसमें सिर्फ answer accurate होने से फाइदा नहीं है वो steps accurate होना भी उतना ही जरूरी है और steps को भी marks होते है तो अगर हम exam point of view बात करे तो यह app आपके कुछ काम नहीं आए इन case of mcq जिसमें आपको सिर्फ accurate answer चाहिए होता है तो उस case में यह app आप यूज कर सकते हो तो हमारी हर वीडियो में हम लोग पाच्छे type के problem solve करते हैं तो इस वीडियो में ऐसा नहीं होगा हमने सिर्फ algebra का एक problem solve किया है उसके बाद हमें यह पता लग चुका है कि इसमें न और इस app के features भी मुझे इतने अच्छे नहीं लगे बिल्कुल भी user friendly नहीं है तो इस app ने काफे disappoint किया है मुझे तो यहाँ पे आपको problem के topic के नुसार यह section चूज करना पड़ेगा अगर trigonometric है तो trigonometry section में problem type करो अगर statistics है तो statistic में type करना पड़ेगा तो अगर हमने गलत section में गलत problem डाल दिया तो क्या answer नहीं आएगा? answer के लिए पहले problem तो type करना पड़ेगा तो यहाँ पे आपको हर section के लिए अलग अलग calculator मिलेगा जैसे अगर basic math है तो मुझे सिर्फ plus minus into मिलेंगे अगर trigonometry है तो मुझे trigonometry related सारे functions का यह calculator मिल जाएगा अगर मुझे मालूमी नहीं है कि मेरा यह problem किस category में आता है तो उस case में तो मुझे सारे calculator में चेक करना पड़ेगा कि यह function कहा है यह function कहा है so this is quite irritating तो इस app का एक मातर feature जो मुझे अच्छा लगा वो है voice command का तो आप बोल के problem को type करवा सकते हो रेकिन यहाँ पे भी math में काफी सरे functions आते है theta, sign, cost तो वो य इस command यूज करने का कुछ मतलब ही नहीं बनता आपको question type ही करना पड़ेगा ओके तो और एक exam लेंगे तो यहाँ पे हम aptitude का question बोलेंगे वो train वाला पिछले वीडियो में आपने देखा होगा शायद तो type तो यह अच्छे से कर लेता है लेकिन main point यह है कि यह solve कर पाएगा यह नहीं आपको क्या लगता है तो as usual I don't recognize this problem so it doesn't understand बड़े बड़े sentence only expression के लिए use करो in bracket अगर आपका सवल उस list में होगा तो तो वीडियो यहाँ पे stop करते है इस app के बारे में मुझे और कुछ जादा नहीं बोलना है कापी disappoint किया है इस app ने मुझे फिर भी मेरे efforts के लिए वीडियो को एक like जरूर करते न और यहाँ पे आपको photo math और Microsoft math solver का review मिल जाएगा तो आप इन वीडियो पे click करो और वो वीडियो देखो मिलते हैं next वीडियो में take care and bye